नमस्कार, जय हिंद साथियों। sena bharti से जुड़ी हलचलों के बीच, tour of duty प्लान को लेकर चल रही हलचलों के बीच, army exam airforce enrolment से जुड़ी किसी भी प्रकार की अपडेट ना आना युवाओं के लिए चिंता का सबब बन चुका है। यहां तक कि युवा इस बात का कयास लगा रहे हैं कि उनके pending army exam, airforce enrolment और रिजल्ट में भी tour of duty लागू हो जाएगा। इसके साथ साथ एक खबर सोशल मीडिया पे, एक प्रिंट मीडिया का पत्र वायरल हो रहा है। उस वायरल पत्र में भी इस बात का दावा किया जा रहा है कि आगामी दो माह में देश में चौदह राज्यों में सेना रैली भर्ती की रैलियां कंडक्ट हो गई। उस पत्र की फेक जांच करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं सेना भर्ती एग्जाम वे airforce enrolment वे रिजल्ट को लेकर। विगत महीने भर की समय सीमा में सेना भर्ती से जुड़ी, tour of duty से जुड़ी सब प्रकार की अपडेट सामने आ रही है। नामी मीडिया और देश के कई ऐसे चैनल जहां पे tour of duty प्लान का जिक्र हो चुका है, सेना भर्ती से जुड़ी हुई रिक्रूटमेंट प्रोसीजर्स का जिक्र हो चुका है, लेकिन पेंडिंग परीक्षा वे अभी तक रिजल्ट का किसी भी प्रकार का जिक्र नहीं हुआ है। इसके पीछे आप जो कयास लगा रहे हैं वो बिल्कुल निराधार है। जो युवा ये सोच रहे हैं कि उनके एग्जाम में या उनके airforce enrolment रिजल्ट में tour of duty लग जाएगा, ऐसा कतई नहीं है। tour of duty को लेकर कितनी भी प्रक्रियाएं आ जाए, आपको बता दें कि ये नए सिरे से लागू होगी। इसमें किसी भी प्रकार की जो ओल्ड वैकेंसीज है इसमें इसको ऐड नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा? क्योंकि 2019, 20, 21 के दरमियान जो भर्तियां कंडक्ट हुई है उनके किसी भी प्रकार की जो नोटिफिकेशन है उसमें tour of duty प्लान का जिक्र भी नहीं किया गया है। यहां तक कि उस समय tour of duty प्लान को लेकर इतनी हलचलें तो छोड़िए, किसी भी प्रकार की बातें भी सामने नहीं आ रही थी। तो आप तैयारी को छोड़ के आखिरकार क्यों इन तरीके की बातों के ऊपर ज्यादा यकीन कर रहे हैं? आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसे बातों को, निराधार बातों को न मानिए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो भी कहीं ना कहीं वो बातें हैं वो वापस सही दायरे में आ जाती है, क्योंकि कानूनी प्रक्रियाएं भी काफी है। लेकिन इतनी लंबी सोचे उससे पहले ही इस बात की फेहरिस्त डाल लें कि एग्जाम वे आपके इनरोलमेंट रिजल्ट में tour of duty नहीं लग सकता, और उसकी सबसे बड़ी वजह है क्योंकि ये ओल्ड स्कीम की भर्तियां थी। अगर नई सेना भर्ती प्रणाली लागू होती है तो उसमें नई भर्तियां होगी, वही काउंट होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप अब से इस बात को जरूर मानेंगे कि tour of duty प्लान लागू नहीं होगा आपकी ओल्ड वैकेंसी, चाहे एयरफोर्स, आर्मी या नेवी भर्तियों की बात करें। बात करें कि सेना भर्ती आखिर एग्जाम कब कंडक्ट होगा, तो साथियों आपको बता दें कि सेना के कई आला अधिकारी इस बात की चर्चा कर चुके हैं कि सबसे पहले रैली भर्ती से पहले सेना भर्ती का जो पेंडिंग पड़ा एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। वर्तमान स्थिति इसी बात की ओर ले जा रही है। कुछ युवा यहां तक बात कर रहे हैं कि क्या उनका सेना भर्ती एग्जाम रद्द हो जाएगा। ऐसा कतई नहीं है, आप किसी की ये बात नहीं मानिए। जो जो प्रोसीजर है वो लगातार चल रही है।
किसके क्या इनपुट है वो अपने अपने सोर्सेज है, लेकिन आप इस बात को मानिए कि आपका एग्जाम कंडक्ट होगा और जरूर कंडक्ट होगा। वर्तमान स्थिति इसी बात का परिचय दे रही है, बाकी वक्त के गर्भ में जो छिपा है वो आगे वक्त पे पता चलेगा। अब बात करते हैं एक लेटर जो प्रिंट मीडिया का है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि आगामी दो माह में चौदह राज्यों में रैली भर्तियां कंडक्ट होगी। इस पत्र में अगस्त से जुलाई सेशन की बात की जा रही है और जिलों के साथ साथ कई सेना भर्ती कंडक्ट होने वाले वेन्यू वे राज्यों के नाम दिए गए हैं, जगहों के नाम दिए गए हैं जहां रैली भर्तियां कंडक्ट होने का दावा किया जा रहा है। तो आपको बता दें कि यह पत्र 2019 का है। 2019 में राजस्थान की एक नामी प्रिंट मीडिया ने इसको जगह दी है और ये जो पत्र है वो लगातार पांच चार दिन से ज्यादा वायरल हो रहा है और बिना किसी भी प्रकार की डेट दिखाए ये है वो शो किया जा रहा है। ये 2000 जून जुलाई 2019 माह का है, जब भारतीय सेना में पैंतालीस हजार पद खाली थे। उस समय से लेकर वर्तमान स्थिति तक डेढ़ लाख पद खाली हैं। जो साथी इसको ज्यादा वायरल कर रहे हैं वो इस बात को सोचिए, और जो साथी इसको पढ़ रहे हैं वो भी इसको सोचिए कि सरकार ने अभी लोकसभा में इस बात को कहा था कि हमारे पास एक लाख से ज्यादा पद खाली है सेना में, भारतीय थल सेना में, तो पैंतालीस हजार की बात आखिरकार कैसे गलत गले उतर सकती है। तो आपको इन जो भी पत्र वायरल हो रहे हैं इनके ऊपर ज्यादा यकीन नहीं करना है। आपको बता दें कि एग्जाम और जो भी प्रोसीजर्स है वो समय पे होगी, लेकिन ये जो पत्र आ रहे हैं उनके ऊपर अगर आप यकीन करेंगे तो जरूर आप अपनी तैयारी से भटक सकते हैं। इसलिए अपने फिजिकल, अपने मेडिकल, अपने जो एग्जामिनेशंस की प्रोसीजर्स है उसके ऊपर लगातार ध्यान दीजिए और जो भी आपकी प्रोसीजर्स के माध्यम से तैयारी है उसके ऊपर निरंतर गतिशीलता बनाए रखें। ये थी ताज़ा अपडेट जो हमने आपके साथ साझा की। इस अपडेट से रिलेटेड किसी भी प्रकार के सुझाव हो हमें कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम हैंडल या मेल के माध्यम से जरूर अवगत करवाइएगा। आप देख रहे थे AD Army Point, अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाजत। मिलेंगे एक और ताजा सटीक विश्लेषण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए पूरे AD Army Point परिवार का दिल से शुक्रिया।